हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो हम सुप्रीम कोर्ट को पढ़ रहे थे। आज सुप्रीम कोर्ट का लेक्चर नंबर फोर है और ये लास्ट लेक्चर है, ठीक है। इससे पहले हमने आर्टिकल 130 तक पढ़ा था, तो आज हम पढ़ेंगे आर्टिकल 131 से आगे। ओके, आइए तो स्टार्ट करते हैं। आर्टिकल 131 बात करता है ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन की, ठीक है। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन होता क्या फ्रेंड्स? देखिए, अगर दो स्टेट के बीच में कोई डिस्प्यूट हो जाता है या सेंटर और स्टेट के बीच में डिस्प्यूट हो जाता है, ठीक है, तो उस समय जो पावर जो है उस डिस्प्यूट को सॉल्व करने की किसके पास होगी? तो वो होगी फ्रेंड्स सुप्रीम कोर्ट के पास, ठीक है। तो इसे एक्सक्लूसिव ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन भी कहा जाता है। ओके, जो रियल अथॉरिटी जो होगी वो सुप्रीम कोर्ट के पास होगी, तो उसका जो डिसीजन होगा उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता, ठीक है। आर्टिकल 132 कहता है अपीलिएट ज्यूरिसडिक्शन के बारे में, ठीक है। या अपीलिएट ज्यूरिसडिक्शन होता क्या है? देखिए फ्रेंड्स, किसी लोअर कोर्ट ने कोई जजमेंट दिया है, ठीक है, लेकिन वो इंसान जो है वो उस जजमेंट से सेटिस्फाई नहीं है, ठीक है, और उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट में आके अपील करता है। अब जो भी उसकी अपील है, जो भी उसकी प्रॉब्लम है, सुप्रीम कोर्ट अब जाकर के वो सुनेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, हमें ये भी पता होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट को कोर्ट ऑफ अपील भी कहा जाता है। ओके, आर्टिकल 132 के बाद जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो है आर्टिकल 137, ठीक है। और आर्टिकल 137 कहता है पावर ऑफ जुडिशियल रिव्यू। ये जुडिशियल रिव्यू क्या होता है, आइए इसे जानते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सुप्रीम कोर्ट जितने भी जजमेंट देगा वो सारा रिकॉर्ड उसके पास होगा, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए 1990 में कोई केस हुआ, ठीक है, वही केस फिर से अगर 2023 में भी आ जाता है, ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट उस जजमेंट को देख करके आज का फैसला ले सकती है। लेकिन अगर जजेस को ऐसा लग रहा है कि वो जो जजमेंट जो थी वो प्रॉपर तरीके से नहीं दी गई है, तो ये फिर से उसको रिव्यू भी कर सकते हैं, उसको चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो उस वाले जजमेंट को वो इनवैलिड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है power of judicial review. Article 141 क्या कहता है? देखिए, जो भी लॉ सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बनाया गया और जितने भी कोर्ट होंगे, ठीक है, जो इंडिया की टेरिटरी में आते हैं, उन सबको उस लॉ को जो सुप्रीम कोर्ट ने बनाया है उसको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। ये कहता है आर्टिकल 141। आर्टिकल 143 कहता है एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन, ठीक है। ये एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन क्या होता है? तो देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा प्रेसिडेंट जो हैं वो ओपिनियन ले सकते हैं किसी भी टाइम सुप्रीम कोर्ट से, ओके। ये ज़रूरी नहीं है जो भी सुप्रीम कोर्ट अपना ओपिनियन देगा प्रेसिडेंट उससे माने ही माने, ये कंपलसरी नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर प्रेसिडेंट को कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है तो वो सुप्रीम कोर्ट से हेल्प ले सकता है, ओके। तो ये था फ्रेंड्स हमारा सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। इसे चार पार्ट में डिवाइड करके हमने वीडियोस को पूरा कंप्लीट किया है, ओके। उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा।